UGC की गाइडलाइन के अनुसार अंतिम वर्ष की परिक्षाए करवाने पर मन्थन में जुटा उस्तर शिक्षा विभाग नमस्कार दोस्तो अंतिम वर्ष के छातरों के लिए ये बहुत बड़ी खबर है तो आईए जानते हैं रियाना के उस्तर शिक्षा विभाग का क्या कहना है परिक्षा करवाने की गाइडलाइन पर सरकार के स्तर पर लिया जाना है फैसला बासकर न्यूज कुरुशेतरा परदेश बरकी उनिवर्षटी और संबंदित कोलेजों के अंतिम समेस्टर प्राइवेट वद दूर वर्ती डिस्टेंस के लाखो विधारतियों को अपनी परिक्षाएं देनी पड़ सकती है यूजी सी की और से 6 जुलाई 2020 को अंतिम वर्ष और अंतिम समेस्टर के विधारतियों की परिक्षाएं करवाने की आई गाइडलाइन के बाद परदेश की उस्तर शिक्षा विभाग इस पर मंतन करने में जुटा है यूजी सी की गाइडलाईन को आई 21 दिन बीच चुके हैं और अभी तक परदेश सरकार की और से इस मामले को लेकर कोई अंतिम फैसला नहीं लिया है अब उमीद है इसी हफते में यूजी सी की गाइडलाईन के अनुसार परिक्षाएं करवाने का फैसला हो सकता है बता दें विध्यारतियों का भविशे यूजी सी और परदेश सरकार की गाइडलाईन के बीच उलजा है परदेश सरकार की और से 23 जून को सभी समेस्टर और फाइनल वर्ष के विध्यारतियों को बिना परिक्षा दिये परमोट करने के आदेश जारी किये गए थे 6 जुलाई को यूजी सी और फाइनल वर्ष समेस्टर के विध्यारतियों की परिक्षा देश जारी कर दिये गए थे 6 जुलाई को युनिवर्टी ग्रांट कमिशन UGC की और से अंतिम वर्ष और समेस्टर की परिक्षाएं सितंबर के अंद तक करवाने की संशोधित गाइडलाइन जारी कर दी गई थी इस गाइडलाइन में UGPG के अंतिम वर्ष और अंतिम समेस्टर के विद्यारतियों की परिक्षाएं लेने की बात कही गई है गाइडलाइन में कहा गया है कि शिक्षा की गुणवता के लिए परिक्षाएं आयोजित करना बहत जरूरी है इसे देखते हुए परिक्षाएं आयोजित करने का फैसला लिया गया है UGC की अधिसूचना के अनुसार लेंगे फैसला ये का है डॉक्टर B.K. कुटियाला ने जो अधिक्ष है राज्य उत्रशिक्षा विभाग के आये जानते हैं रियाना उस्तरशिक्षा विभाग क्या कहता है राज्य उस्तरशिक्षा परिशद के अधिस डॉक्टर B.K. कुटियाला ने कहा है कि UGC की अधिसूचना के अनुसार इसी सब्तात तक फैसला ले लिया जाएगा डॉक्टर कुटियाला ने कहा कि विद्यारतियों से बात चीज़ में भी आया है कि वे परिशद कराना चाहते हैं तो मतलब की उस्तरशिक्षा विभाग कह रहा है कि स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि उन्हें वो परिशद कराना चाहते हैं तो आईए जानते हैं इस पर केयू का क्या कहना है सरकार के फैसले का इंतजार केयू के लोक संपर्क विबाग के उपने देशक डॉक्टर दीपक राई बबर ने बताया कि UGC की परिक्षा करवाने की गाइड लाइन आने के बाद परिणाम अटक गए हैं इस बारे में परदेश सरकार के स्थर पर फैसला लिया जाना है अगर सरकार का फैसला साथ अगस तक नहीं आया तो आवेदन की तिथी बढ़ा दी जाएगी यहाँ आवेदन की तिथी से एडमीशन की तिथी से मतलब है कि एडमिशन की डेट्स आगे तक सरकार का कोई फैसला नहीं आता है तो के यू का ऐसा कहना है इसी के साथ दोस्तों अर्याना के अंतिम वर्ष के छातरों को बहुत बाई जटका लग सकता है जो निर्णे अर्याना सरकार ने पहले लिया था वो बदला जा सकता है तो ये बहुत एक बहुत बड़ी खबर है ये थी दोस्तों हर्याना उश्तर शिक्षा इभाग की ओर से सबसे लेटेस्ट खबर तो इस वीडियो को शेयर कर दो अपने सभी अंतिम वर्ष के दोस्तों तक पुचा दो इस वीडियो को और चैनल को सबस्क्राइब कर लो अगली वीडियो जल्द ही आएगी जै हिन जै भारत धन्यवाद